हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, सीआरपीएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 परीक्षा आपकी 1 जुलाई से शुरू होने वाली है। तो लास्ट 14 दिन बचे हैं आपकी परीक्षा में। सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 के लिए लास्ट 14 दिनों में ये प्रश्न रट लो। मॉडल पेपर वन कवर करने जा रहे हैं, जिसमें आपको जीके, जीएस और साइंस कवर कराया जाएगा। बिल्कुल असली वाला पेपर कवर कराएंगे सीआरपीएफ ट्रेड्समैन पेपर के लिए। जल्दी से देख लो इस पेपर को। सीआरपीएफ परीक्षा में इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। टॉप 40 आपको क्वेश्चन कवर कराए जाएंगे, इसलिए इस पूरे वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि चीन को पाकिस्तान से जोड़ने वाले राजमार्ग का नाम क्या है? What is the name of the highway that connects China to Pakistan? तो चीन को पाकिस्तान से जोड़ने वाला जो राजमार्ग है उसे काराकोरम राजमार्ग कहा जाता है। C number option will be the right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगर आपको इस वीडियो में से किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता है तो आप साथ साथ हमें कमेंट बॉक्स में अपना राइट आंसर बता सकते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति बहुपति प्रथा का अभ्यास करती है? तो बहुपति प्रथा का जो अभ्यास है ये किया जाता है जौनसारी जनजाति के द्वारा। Correct answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? Which of the following river is known as the Dakshin Ganga and Vriddha Ganga? तो दक्षिण गंगा और वृद्ध गंगा के नाम से आपके जाना जाता है गोदावरी नदी को। Correct answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। काफ़ी फ्रेंड्स की डिमांड आती है कि आपकी वीडियो से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। इसका एक यही रीज़न रहता है कि आप वीडियो को पूरा एंड तक नहीं देखते, सभी क्वेश्चन को ध्यान से एंड तक नहीं देखते, वीडियो को स्किप करके एंड तक देखते हैं, तभी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन छूट जाते हैं। वरना अगर आप डेली प्रैक्टिस सेट पूरे अटेंड करते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में गलत नहीं होगा। इसलिए आपको एक ही काम करना है, वीडियो को ध्यान से एंड तक देखना है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सी नदी अंत में अरब सागर में गिरती है? Which river finally falls into Arabian Sea? तो कौन सी गिरती है? तो ये गिरती है आपके ताप्ती नदी। Correct answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि खम्ब स्वांग किस जनजाति द्वारा किया जाने वाला एक लोकप्रिय लोक नाटक है? Khamb Suang is a popular folk drama performed by which tribe? तो ये जो परफॉर्म किया जाता है ये किया जाता है ऑप्शन नंबर ए कोरकू जनजाति के द्वारा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है? The Jnanpith award is given for excellence in which of the following fields? तो ज्ञानपीठ जो पुरस्कार है ये किस में दिया जाता है? तो ये आपके साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाता है। Option number B will be the right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि मयूर जीआई टैग मिलने के कारण चर्चा में थे, यह डैश की एक किस्म है। Mayur was in the news as it got GI tag. तो ये किस कारण चर्चा में थे? तो ये किसकी एक किस्म है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो ये किस्म है आपके गुड़ की। Correct answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का।
अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि भीमबेटका शैलाश्रयों के लिए यूनेस्को स्थल किस राज्य में स्थित है? In which state for the rock shelters of Bhimbetka UNESCO site located? तो ये कहाँ पे स्थित है? तो ये स्थित आपके मध्य प्रदेश राज्य में। D number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है बृहदेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? Brihadeeswara temple is located in which of the following state? तो बृहदेश्वर जो टेम्पल है ये तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए। इस वीडियो में टारगेट रखेंगे पूरे 500 प्लस लाइक्स कंप्लीट करने का और 500 प्लस दोस्तों के बीच आपको इस वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि काफ़ी मेहनत से लिए डेली आपके वीडियो प्रिपेयर की जाती हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि चंबल नदी कहाँ से निकलती है? From where does the river Chambal originate? तो जो चंबल नदी है ये आपके जानापाव हिल से निकलती है। Correct answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि मलेशिया की मुद्रा का नाम क्या है? What is the currency of Malaysia? Currency of Malaysia की अपने बात करें तो ये है Malaysian ringgit. Correct answer option number D रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एलोरा में कैलाश मंदिर डैश के द्वारा बनवाया गया था। Kailash temple at Ellora was built by, तो इसे बनवाया गया था कृष्णा प्रथम के द्वारा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि हम्पी में विरूपाक्ष मंदिर किस हिंदू भगवान को समर्पित है? Virupaksha temple in Hampi is dedicated to which Hindu god? तो ये आपके डेडिकेटेड है भगवान शिव जी को। Option number A will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है when was New Development Bank was established? New Development Bank की स्थापना कब हुई थी? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी की जो स्थापना हुई थी वो जुलाई 2015 में हुई थी। Right answer for this question option number C रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि पंजाब नेशनल बैंक की टैगलाइन क्या है? What is the tagline of Punjab National Bank? तो पीएनबी बैंक की जो टैगलाइन है वो है the name you can bank upon. Correct answer option number C रहेगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सिटी यूनियन बैंक लिमिटेड की टैगलाइन क्या है? What is the tagline of City Union Bank Limited? तो इसकी टैगलाइन है ट्रस्ट एंड एक्सीलेंस सिंस 1904। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि when was State Bank of India established? तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय स्टेट बैंक की जो स्थापना हुई थी ये आपकी 1955 में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कोटक महिंद्रा बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of Kotak Mahindra Bank? तो कोटक महिंद्रा बैंक का जो हेडक्वार्टर है ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है। Right answer option number A रहेगा इस क्वेश्चन का। देखिए दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए। काफ़ी मेहनत से आपके लिए डेली वीडियो यहाँ पे प्रिपेयर की जा रही है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि मीनाक्षी मंदिर किस राज्य में स्थित है? In which state Meenakshi temple is situated? Meenakshi मंदिर की अपने बात करते हैं तो ये आपके तमिलनाडु राज्य में स्थित है। Right answer option number B रहेगा।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जगन्नाथ मंदिर किस राज्य में स्थित है? Jagannath temple is located in which state. तो जगन्नाथ मंदिर के अपने बात करते हैं तो जगन्नाथ जी का जो मंदिर है ये आपके ओडिशा में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पद्मनाभ स्वामी मंदिर किस राज्य में स्थित है? In which state Padmanabha Swamy temple is located. तो पद्मनाभ स्वामी का जो मंदिर है ये आपके केरल में स्थित है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है रणथंभौर का किला निम्नलिखित में से किस राज्य में है? Ranthambore fort is located in which of the following state. तो रणथंभौर का जो किला है ये आपके राजस्थान में है। Right answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि उगादी निम्नलिखित में से किस राज्य का सबसे विशिष्ट त्यौहार है? Ugadi is the most exclusive festival of which of the following state. तो उगादी जो त्यौहार है वो आपके कहाँ पे मनाया जाता है, ठीक है, ये आपको बताना है, जो कि इस वीडियो का होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। डेली आपसे एक होमवर्क क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये इस वीडियो का होमवर्क क्वेश्चन रहेगा जिसका राइट आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि Mundra thermal power station dash में स्थित है। Mundra thermal power station is located in, तो ये लोकेटेड आपके गुजरात में। Option number D will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में इंदिरा सागर बांध स्थित है? In which of the following state Indira Sagar dam is located. Indira Sagar जो डैम है ये आपके मध्य प्रदेश में है। Option number C will be the right answer. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है समसपुर पक्षी अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? In which of the following state Samaspur bird sanctuary is located. तो ये स्थित आपके उत्तर प्रदेश में। Option number A will be the right answer. अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि श्रीनगर शहर किस नदी बेसिन में स्थित है? To which river basin the city Srinagar is located. तो ये लोकेटेड आपके झेलम नदी बेसिन में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है इंडियन बैंक का मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of Indian Bank. Indian Bank का जो मुख्यालय है ये आपके चेन्नई में स्थित है। Right answer option number A रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है बालफक्रम राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? In which state Balphakram national park is located. तो ये लोकेटेड आपके मेघालय में। Option number B will be the right answer. Next question में आपसे पूछा जा रहा है संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा क्या है? What is the currency of UAE. तो यूएई की अगर अपनी करेंसी की बात करें तो यूएई की करेंसी है दिरहम। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सिंगूर बांध किस राज्य में बनाया गया है? देखिए दोस्तों बात करते हैं सिंगूर डैम की, तो सिंगूर जो डैम है ये तेलंगाना में मनाया गया है। Correct answer option number C रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कोली Dash is the traditional folk dance of which state. Koli dance किस राज्य का पारंपरिक लोक नृत्य है? तो ये महाराष्ट्र राज्य का एक पारंपरिक लोक नृत्य रूप है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारतीय स्टेट बैंक की टैगलाइन क्या है? What is the tagline of State Bank of India? तो इसकी टैगलाइन है प्योर बैंकिंग नथिंग एल्स, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत किस वर्ष संयुक्त राष्ट्र का सदस्य बना है? In which year India has become a member of United Nation? तो इंडिया इसका मेंबर बना था 1945 में। C number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी कि जो इंटरपोल है उसका मुख्यालय कहाँ है? Where is the headquarter of International Criminal Police Organisation Interpol? तो इंटरपोल का जो मुख्यालय है वो आपके लियोन फ्रांस में स्थित है। Right answer option number D रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है डॉक्टर सलीम अली पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? Doctor Salim Ali bird sanctuary is located in which state? तो ये लोकेटेड आपके गोवा में। Option number D will be the right answer. Next question में पूछा जा रहा है कि किस देश में सर्वाधिक रामसर स्थल है? In which country there are maximum number of Ramsar site? तो मैक्सिमम नंबर ऑफ जो रामसर साइट है ये यूनाइटेड किंगडम में है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं फाइनल क्वेश्चन की ओर। फाइनल क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? In which state Corbett National Park is located? तो ये लोकेटेड आपके उत्तराखंड में। Right answer option number A रहेगा। तो आज का मॉडल पेपर हमने कवर कर लिया। आपका 40 प्रश्नों में से क्या स्कोर रहा कमेंट करके जरूर बताइएगा। होमवर्क क्वेश्चन का भी राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।